श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। दोस्तों, कल 20 जनवरी को मासिक शिवरात्रि है। यह माघ महीने की पहली शिवरात्रि है। इस दिन गुरुजी ने करने योग्य बहुत सारे उपाय बताए हैं। तो दोस्तों, उनमें से कुछ उपाय मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यदि आपके व्यापार व्यवसाय नहीं चल रहा है, बहुत तकलीफ है, दुख कष्ट ज़्यादा बढ़ गए, टेंशन ज़िंदगी में बहुत चल रही हो, या फिर आपको बीमारियों ने भी घेर रखा है, तो आप कहीं मत जाइए। आपको प्रत्येक महीने शिवरात्रि आती है। शिवरात्रि के दिन एक कलश जल का भरा हुआ लीजिए, उसके अंदर एक शमीपत्र, पांच बेलपत्र और सात आखे चावल के दाने, चावल के दाने टूटे नहीं होना चाहिए, वह डाल लीजिए। फिर प्रदोष काल में घर के मंदिर में एक घी का दीपक जला दीजिए। अपने पैरों में चप्पल ना पहने, बिना चप्पल पहने ही शिव मंदिर जाइए और वह पूरा का पूरा जल से भरा हुआ कलश, शमीपत्र और बेलपत्र यह सब शिवलिंग पर समर्पित कर दीजिए। बस यह उपाय आप दो से तीन शिवरात्रि करके देखिए। दोस्तों, यह जो दूसरा उपाय है, ये शमी पत्र का उपाय है। यह धन संपदा लक्ष्मी के लिए है। यदि आपके घर में बहुत धन संपदा लक्ष्मी की कमी है, आप बहुत परेशान हैं, तो शिवरात्रि के दिन, हर महीने शिवरात्रि आती है, शिवरात्रि के दिन यह उपाय आप अवश्य करें। दोस्तों, यह जो शमी पत्र होता है, यह तैंतीस कोटि देवी देवताओं को समर्पित होता है और यह शमी पत्र की उत्पत्ति माता उमा और महेश्वर के जब नेत्र की दृष्टि का मिलन हुआ था, उससे इस शमी पत्र की उत्पत्ति हुई थी। शमी पत्र को आपको करना क्या है कि एक शमी पत्र लेना है, उसे हल्दी में भिगोना है और शिवरात्रि के दिन या तो नौ बजे के बाद या प्रदोष काल में शिवलिंग पर समर्पित करें। आपके घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होगी। तीसरा उपाय जो कि यदि आपको किडनी, लीवर या कैंसर संबंधी कोई भी बीमारी हो या आपके शरीर में कहीं पर किसी प्रकार की कोई गांठ हो गई हो, तो सात धतूरे का यह बहुत अच्छा उपाय गुरुजी ने बताया है। दोस्तों, यह उपाय आप किसी भी शिवरात्रि पर कर सकते हैं। यदि आप
यदि यह उपाय आप महाशिवरात्रि पर करते हैं तो वह काफ़ी अच्छा है।
बहुत अच्छा है, नहीं तो आप मासिक शिवरात्रि पर कभी भी कर सकते हैं। आपको करना क्या है, आपको सात धतूरे लेना है, उसमें सात धतूरों में आपको शिवलिंग पर एक धतूरे पर मूली लपेट कर, जिसे नाड़ा आटी भी बोलते हैं, वह लपेट कर शिवलिंग पर समर्पित करें। दूसरा धतूरा आप जो गणेश जी वाला शिव जी की शिवलिंग में जो जलाधारी होती है, जलाधारी के जो राइट वाले भाग में गणेश जी का स्थान होता है, उस जगह समर्पित करना है। तीसरा धतूरा आपको शिवलिंग के लेफ्ट भाग में कार्तिक जी को समर्पित करना है। चौथा धतूरा आपको जो दोनों जलाधारी के बीचों बीच में एक मोटी लाइन होती है, जो अशोक सुंदरी माता का स्थान होता है, उस जगह समर्पित करना है। उसके बाद अगला धतूरा आपको जो माता जगत जननी का हस्त कमल है, जो कटी भाग है, उस जगह समर्पित करना है। उसके बाद एक धतूरा आपको जहाँ पर जल गिरता है, ठीक नीचे जहाँ जल गिर रहा है उसी जगह समर्पित करना है। और उस समय आपको चंपेश्वर महादेव का नाम या अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेते हुए ये समर्पित करना है। और जो वह आखिरी धतूरा आपने जहाँ जल गिरता है वहाँ चढ़ाया है, वह थोड़ी देर बाद उठा लेना है। उठाने के बाद जो बहुत व्यक्ति बहुत बीमार है उसका हाथ का स्पर्श करा के किसी भी बेलपत्र के पेड़ के नीचे वह डलवा दीजिए। आप देखेंगे कि धीरे धीरे रोगी को आराम लगना प्रारंभ हो जाएगा और दवाइयाँ भी धीरे धीरे बंद हो जाएगी। दोस्तों, यह चौथा उपाय, यदि आपके मन की कोई भी अभिलाषा हो, कोई भी मनोकामना है जो काफ़ी समय से पूरी नहीं हो रही हो, तो आपको करना क्या है कि आपके मन की अभिलाषा मनोकामना को बोलते हुए एक काली मिर्च और सात काली तिल्ली के दाने अपनी हथेली में रखकर अपने मन की मनोकामना बोलकर शिवलिंग पर समर्पित करनी। फिर आप देखेंगे कि दोस्तों अगले महीने की शिवरात्रि तक आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण हो जाए। गुरुजी ने अपने कितनी ही कथाओं में बताया कि आप ज़्यादा नियम नहीं ले सकते हो तो ज़िंदगी में एक नियम जरूर ले। केवल एक नियम ले लेने से ही आपको उसका फल मिल जाएगा। आपको करना क्या, मात्र तीन दीपक का नियम लेना है कि आप मासिक शिवरात्रि को, हर महीने जो शिवरात्रि आती है उस पर तीन जगह दीपक अवश्य प्रज्वलित करेंगे। वो कहाँ कहाँ पर है? पहला दीपक आप बेलपत्र के पेड़ के नीचे, दूसरा दीपक आप शंकर जी के मंदिर में और तीसरा दीपक आंवले के पेड़ के नीचे। आप चाहे शिवरात्रि का व्रत रखें ना रखें, लेकिन ये तीन दीपक जलाने का नियम जरूर बना लीजिए। आप हर महीने तीन दीपक जलाएं और यह दीपक जलाते वक्त आप लक्ष्मी जी, माँ पार्वती और भोलेनाथ का स्मरण करते हुए झोली फैलाकर अपने मन की मनोकामना बोलते हुए यह तीन जगह दीपक प्रज्वलित करें और केवल तीन महीनों में ही आपके मन की जो भी मनोकामना होगी वह पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, अगला उपाय है, यह भी हर मनोकामना के लिए है। इसमें आपको करना क्या है, आपको एक बेलपत्र लेनी है और थोड़ा सा लाल चंदन घिसना है। लाल चंदन घिस कर बेलपत्र की तीनों पत्तियों पर वह लाल चंदन लगा दीजिए। यदि आपके पास लाल चंदन वैसे नहीं है तो बाज़ार में भी लाल चंदन मिलता है। आप मार्केट वाला लाल चंदन लाकर बेलपत्र की तीनों पत्तियों पर लाल चंदन लगाकर बेलपत्र की पेड़ के नीचे वहीं पर समर्पित कर दीजिए। थोड़ी देर वहाँ उस बेलपत्र को रखे रहने दीजिए और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए फिर वह बेलपत्र वहाँ से उठाकर शंकर मंदिर में जाकर शिवलिंग पर वह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर वह बेलपत्र शंकर जी पर समर्पित कर दे और अपने मन की मनोकामना बोलते हुए अघोरेश्वर महादेव का नाम स्मरण करते हुए वह बेलपत्र चढ़ा दे। आपके मन की जो भी मनोकामना होगी वह भोलेनाथ जल्दी ही पूर्ण करेंगे। दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जय श्री महाकाल।